आइए सुनते हैं ममता कालिया जी की कहानी अपत्नी। हम लोग अपने जूते समुद्र तट पर ही मैले कर चुके थे। जहाँ ऊंची ऊंची सूखी रेत थी उसमें चले थे और अब हरीश के जूतों की पॉलिश व मेरे पंजों पर लगी क्यूटेक्स धुंधली हो आई थी। मेरी साड़ी की परतें भी इधर उधर हो गई थी। मैंने हरीश से कहा, उन लोगों के घर फिर कभी चलेंगे। हम कह चुके थे, लेकिन मैंने आज भी वही साड़ी पहनी हुई है। मैंने बहाना बनाया। वैसे बात सच थी, ऐसा सिर्फ लापरवाही से हुआ था। और भी कई साड़ियाँ कलफ लगी रखी थी, पर मैं पता नहीं कैसे यही साड़ी पहन आई थी। तुम्हारे कहने से पहले मैं ये समझ गया था, हरी ने कहा। उसे हर बात का जैसे पहले ही भान हो जाता था। इससे बात आगे बढ़ाने का कोई मौका ही नहीं मिलता। फिर हम लोग चुप चुप चलते रहते, इधर उधर के लोगों व समुद्र को देखते हुए। जब हम लोग घर में होते, बहुत बातें करते और बेफिक्री से लेटे लेटे ट्रांजिस्टर सुनते, पर पता नहीं क्यों बाहर आते ही हम नर्वस हो जाते। हरी बार बार अपनी जेब में झांक कर देख लेता कि पैसे अपनी जगह पर हैं कि नहीं, और मैं बार बार याद करती रहती कि मैंने अलमारी में ठीक से ताला लगाया है कि नहीं। हवा हमसे विपरीत बह रही थी। हरीश ने कहा, तुम्हारी चप्पलें कितनी गंदी लग रही हैं, तुम इन्हें धोती क्यों नहीं? कोई बात नहीं, मैं इन्हें साड़ी में छुपा लूँगी, मैंने कहा। हम उन लोगों के घर के सामने आ गए थे। हमने सिर उठाकर देखा, उनके घर में रोशनी थी। उन्हें हमारा आना याद है। उन्हें दरवाज़ा खोलने में पाँच मिनट लगे। हमेशा की तरह दरवाज़ा प्रबोध ने खोला। लीला लेटी हुई थी। उसने उठने की कोशिश न करते हुए कहा, मुझे हवा तीखी लग रही थी। उसने मुझे भी साथ लेटने के लिए आमंत्रित किया। मैंने कहा, मेरा मन नहीं है। उसने बिस्तर से मेरी ओर फिल्म फेयर फेंका। मैंने लोक लिया। हरी आंखें घुमा घुमा कर अपने पुराने कमरे को देख रहा था। वो यहाँ बहुत दिनों बाद आया था। मैंने आने ही नहीं दिया था। जब भी उसने यहाँ आना चाहा था, मैंने बियर मंगवा दी थी और बियर की शर्त पर मैं उसे किसी भी बात से रोक सकती थी। मुझे लगता था कि हरी इन लोगों से ज़्यादा मिलेगा तो बिगड़ जाएगा। शादी के पहले वो यहीं रहता था। प्रबोध ने शादी के बाद हमसे कहा था कि हम सब साथ रह सकते हैं, एक पलंग पर वो और एक पर हम सो जाया करेंगे। पर मैं घबरा गई थी। एक ही कमरे में ऐसे रहना मुझे तो मंजूर नहीं था, चाहे उससे हमारे खर्चे में काफ़ी फ़र्क पड़ता। मैं तो दूसरों की उपस्थिति में पाँव भी ऊपर समेट कर नहीं बैठ सकती थी। मैंने हरी से कहा था, मैं जल्दी नौकरी ढूंढ लूँगी, वो अलग मकान की तलाश करे। प्रबोध ने बताया, उसने बाथरूम में गीज़र लगवाया है। हरीश ने मेरी तरफ उत्साह से देखा, चलो देखें। हम लोग प्रबोध के पीछे पीछे बाथरूम में गए। उसने खोलकर बताया। फिर उसने वो पैक दिखाया जहां तौलिया सिर्फ खोज देने से ही लटक जाता था। हरी बच्चों की तरह खुश हो गया। जब हम लौट कर आए तो लीला उठ चुकी थी और ब्लाउज़ के बटन लगा रही थी। जल्दी जल्दी में हुक अंदर नहीं जा रहे थे। मैंने अपने पीछे आते हरी और प्रबोध को रोक दिया।
बटन लगाकर लीला ने कहा, आने दो, साड़ी तो मैं उनके सामने भी पहन सकती हूँ। वो अंदर आ गए। प्रबोध बता रहा था, उसने नए दो सूट सिलवाए हैं और मखमल का क्विल्ट खरीदा है, जो लीला ने अभी निकालने नहीं दिया है। लीला को शीशे के सामने इतनी इत्मीनान से साड़ी बांधते देखकर मुझे बुरा लग रहा था। और हरी था कि प्रबोध की नई माचिस की डिबिया भी देखना चाहता था। वो देखता और खुश हो जाता, जैसे प्रबोध ने यह सब उसे भेंट में दिया हो। लीला हमारे सामने कुर्सी पर बैठ गई। वो हमेशा पैर चौड़े करके बैठती थी, हालांकि उसको एक भी बच्चा नहीं हुआ था। उसके चेहरे की बेफिक्री मुझे नापसंद थी। उसे बेफिक्र होने का कोई हक नहीं था। अभी तो पहली पत्नी से प्रबोध का तलाक भी नहीं हुआ था और फिर प्रबोध को दूसरी शादी की कोई जल्दी भी नहीं थी। मेरी समझ में लड़की को चिंतित होने के लिए ये पर्याप्त कारण थे। उसे घर में कोई दिलचस्पी नहीं थी। उसने कभी अपने यहाँ आने वालों से ये नहीं पूछा कि वो लोग क्या पीना चाहेंगे। वो तो बस सोफे पर पांव चौड़े कर बैठ जाती थी। हर बार प्रबोध ही रसोई में जाकर नौकर को हिदायत देता था। इसीलिए बहुत बार जब हम चाय की आशा करते होते थे, हमारे आगे अचानक लेमन स्क्वॉश आ जाता था। नौकर स्क्वॉश अच्छा बनाने की गर्ज से कम पानी ज़्यादा सिरप डाल लाता था। मैं इसीलिए स्क्वॉश ख़त्म करते ही मुंह में जिंतौन की एक गोली डाल लेती थी। प्रबोध ने मुझसे पूछा, कहीं अप्लाई कर रखा है? नहीं, मैंने कहा। ऐसे तुम्हें कभी नौकरी नहीं मिलनी। तुम भवन वालों का डिप्लोमा ले लो और लीला की तरह काम शुरू करो। मैं चुप रही। आगे पढ़ने का मेरा कोई इरादा नहीं था, बल्कि मैंने तो बीए भी रो रो कर किया है। नौकरी करना मुझे पसंद नहीं था। वो तो मैं हरी को खुश करने के लिए कह देती थी कि उसके दफ्तर जाते ही मैं रोज़ आवश्यकता है कॉलम ध्यान से पढ़ती हूँ और नौकरी करना मुझे थ्रिलिंग लगेगा। फिर जो काम लीला करती थी उसके बारे में मुझे शुबा था। उसने कभी अपने मुंह से नहीं बताया कि वो क्या करती थी। हरी के अनुसार ज़्यादा बोलना उसकी आदत नहीं थी, पर मैंने आज तक किसी वर्किंग गर्ल को इतना चुप नहीं देखा था। प्रबोध ने मुझे कुरेद दिया था। मैंने भी कुरेदने की गर्ज से कहा, सूट क्या शादी के लिए सिलवाए हैं? प्रबोध बिना झेपे बोला, शादी में जरीदार अचकन पहनूंगा और सन इंसान में दावत दूंगा, जिसमें सभी फिल्मी हस्तियां और शहर के व्यवसायी आएंगे। लीला उस दिन इम्पोर्टेड विग लगाएगी और रूबीज पहनेगी। लीला विग लगाकर चौड़ी टांगे करके बैठेगी, ये सोचकर मुझे हंसी आ गई। मैंने कहा, शादी तुम लोग रिटायरमेंट के बाद करोगे क्या? लीला अब तक सुस्त हो चुकी थी। मुझे खुशी हुई। जब हम लोग आए थे उसे डनलप के बिस्तर में दुबके देख मुझे ईर्ष्या हुई थी। इतनी साधारण लड़की को प्रबोध ने बांध रखा था, ये देखकर आश्चर्य होता था। उसकी साधारणता की बातें मैं अक्सर हरी से किया करती थी। हरी कहता था कि लीला प्रबोध से भी अच्छी आदमी डिज़र्व करती थी। फिर हमारी लड़ाई हो जाया करती थी। मुझे प्रबोध से कुछ लेना देना नहीं था। शायद अपने नितांत अकेले और ऊबे क्षणों में भी मैं प्रबोध को ढील न देती, पर फिर मुझे भी चिढ़ होती थी कि उसकी पसंद इतनी सामान्य है। प्रबोध ने मेरी ओर ध्यान से देखा, तुम लोग सावधान रहते हो ना?
मुझे सवाल अखरा। एक बार प्रबोध के डॉक्टर के मदद लेने से ही उसे ये हक महसूस हो, मैं ये नहीं चाहती थी। और हरीश था कि उसकी बात का विरोध करता ही नहीं था। प्रबोध ने कहा, आजकल उस डॉक्टर ने रेट बढ़ा दिए हैं, पिछले हफ्ते हमें डेढ़ हज़ार देना पड़ा। लीला ने सकुचाकर एक मिनट के लिए घुटने आपस में जोड़ लिए। कैसी अजीब बात है, महीनों सावधान रहो और एक दिन के आलस से डेढ़ हज़ार रुपये निकल जाएं। प्रबोध बोला। हरी मुस्कुरा दिया। उसने लीला से कहा, आप लेटिए, आपको कमज़ोरी महसूस हो रही होगी। नहीं, लीला ने सिर हिलाया। मेरा मूड खराब हो गया। एक तो प्रबोध को ऐसी बात शुरू करना ही बदतमीजी थी, ऊपर से इस संदर्भ में हरी का लीला से सहानुभूति दिखाना तो मुझे बिल्कुल नागवार था। हमारी बात और थी, हमारी शादी हो चुकी थी, बल्कि जब हमें ज़रूरत पड़ी थी तो मुझे सबसे पहले लीला का ध्यान आया था। मैंने हरी से कहा था, चलो लीला से पूछें, उसे ऐसे ठिकाने का ज़रूर पता होगा। लीला मेरी तरफ देख रही थी। मैंने भी उसकी ओर देखते हुए कहा, तुम तो कहती थी तुमने मंगलसूत्र बनाने का ऑर्डर दिया है। हाँ, वो कब का आ गया, दिखाऊं? लीला अलमारी की तरफ बढ़ गई। प्रबोध ने कहा, हमने एक नया और आसान तरीका ढूंढा है। लीला, ज़रा इन्हें वो पैकेट। अब मुझे गुस्सा आ रहा था। प्रबोध कितना अक्खड़ है ये मुझे पता था, इसीलिए हरी को मैं इन लोगों से बचा कर रखना चाहती थी। हरी जिज्ञासावश उसकी ओर देख रहा था और जहां लीला अलमारी में पैकेट ढूंढ रही थी। मैंने कहा, रहने दो, मैंने देखा है। प्रबोध ने कहा, बस ध्यान देने की बात यह है कि एक भी दिन भूलना नहीं है, नहीं तो सारा कोर्स डिस्टर्ब। मैं तो शाम को जब नौकर चाय लेकर आता है तभी एक गोली ट्रे में रख देता हूँ। लीला अलमारी से मंगलसूत्र लेकर वापस आ गई थी। बोली, कभी कभी किसी दोस्त के घर इनके साथ जाती हूँ तब पहन लेती हूँ। मैंने कहा, रोज़ तो तुम पहन भी नहीं सकती ना, कोई मुश्किल खड़ी हो सकती है। कुछ ठहर कर मैंने सहानुभूति से पूछा, अब तो वो प्रबोध को नहीं मिलती? लीला ने कहा, नहीं मिलती। उसने मंगलसूत्र मेज़ पर रख दिया। प्रबोध की पहली पत्नी इसी समुद्र से लगी सड़क के दूसरे मोड़ पर अपने चाचा के यहाँ रहती थी। हरी ने मुझे बताया था। शुरू शुरू में जब वो प्रबोध के साथ समुद्र पर घूमने जाता था, उसकी पहली पत्नी अपने चाचा के घर की बालकनी में खड़ी होती थी और प्रबोध को देखते ही होंठ दांतों में दबा लेती थी। फिर बालकनी में ही दीवार से लगकर बाहों में सिर छुपाकर रोने लगती थी। जल्दी ही इन लोगों ने उस तरफ जाना छोड़ दिया था। प्रबोध ने बात का आखिरी टुकड़ा शायद सुना हो, क्योंकि उसने हमारी तरफ देखते हुए कहा, गोली मारो मनहूसों को, इस समय हम दुनिया के सबसे दिलचस्प विषय पर बात कर रहे हैं। क्यों हरी, तुम्हें ये तरीका पसंद आया? हरी ने कहा, पर यह तो बहुत भुलक्कड़ है, इसे रात को दांत साफ करना तक याद नहीं रहता। मैं कुछ आश्वस्त हुई। हरी ने बातों को ओवन से निकाल दिया था। मैंने खुश होकर कहा, पता नहीं मेरी याददाश्त को शादी के बाद क्या हो गया है, अगर ये ना हो तो मैं चप्पल ही पहनना भूल जाऊं। हरी ने अचकचाकर मेरे पैरों की तरफ देखा। वादे के बावजूद मैं पाँव छुपाना भूल गई थी। उठते हुए मैंने प्रबोध से कहा, हम लोग बटरौली जा रहे हैं, आज स्पेशल सेशन है, तुम चलोगे? प्रबोध ने लीला की तरफ देखा और कहा, नहीं, अभी इसे नाचने में तकलीफ होगी। तो ये थी ममता कालिया जी की कहानी अपत्नी। सुनने के लिए धन्यवाद।